A very good morning to all my dear students. आज की लेबर वेलफेयर की क्लास में हम नई यूनिट स्टार्ट कर रहे हैं जिसका टाइटल है सोशल सिक्योरिटीज़, जिसे हम बोलते हैं सामाजिक सुरक्षा। बहुत सारी सोशल सिक्योरिटीज़ की डेफिनेशन है, आ, कुछ मैं आपके सामने आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, कुछ मैं आपको पढ़ के बताऊंगी। सामाजिक सुरक्षा संपूर्ण समाज का वह प्रयास है जिसमें समाज जितना संभव हो सके उस सीमा तक किसी व्यक्ति को बीमारियों या दुर्घटना के कारण सामाजिक शारीरिक संकट के समय तथा कार्यशील सदस्य की बीमारी, अक्षमता, प्रसूति, बेरोजगारी, वृद्धावस्था या मृत्यु के कारण उस सदस्य की आय में जो कमी उत्पन्न हुई है और जो आर्थिक संकट उसके सामने आया है, उस आर्थिक संकट के दौरान उसको सहायता प्रदान करना सामाजिक सुरक्षा कहलाता है। Social security is a security that society provides through appropriate organization against certain risks to which the member may be exposed. ये एक ऐसी तरीके की सिक्योरिटी है जो कि सोसाइटी के द्वारा दी जाती है उस रिस्क के लिए जो कि कभी भी किसी भी व्यक्ति के सामने या सदस्य के सामने आ सकता है। Social security is to afford itself as utmost extent possible to the individual during period of physical distress consequent of illness or injury or from the economic distress consequent on the reduction or loss of earning due to illness, disablement, matern-, maternity, unemployment, old age or death of the working member. और डेफिनेशन अगर हम देखें तो है सामाजिक सुरक्षा से आशय समाज द्वारा उत्पन्न किए गए सुरक्षा कार्यक्रम से है जो आधुनिक जीवन में उत्पन्न होने वाली आकस्मिक मृत्यु यथा बीमारी, बेरोजगारी, वृद्धावस्था, निर्भरता, औद्योगिक दुर्घटना तथा अपंगता के विरुद्ध सुरक्षा प्रदान करता है, जिसकी किसी एक व्यक्ति की क्षमता अथवा दूरदर्शिता से उसकी तथा उसके परिवार की सुरक्षा की आशा नहीं की जा सकती है। और वीवी गिरी कहते हैं सामाजिक सुरक्षा वह सुरक्षा है जो सरकार द्वारा जोखिमों के विरुद्ध प्रदान करी जाती है, जो आज अल्प साधनों वाले कोई भी व्यक्ति स्वयं या अपने साथियों के सहयोग से कभी भी करने में असमर्थ है।
National commission of labour on labour ये कहता है कि सामाजिक सुरक्षा इस बात का विचार है कि सामूहिक प्रयासों से समाज में उन सदस्यों को उन सामाजिक जोखिमों से बचाया जाएगा जो किसी भी अनावश्यक कठिनाइयों तथा अभाव उत्पन्न करना करती हो और जिसके निजी साधन सामान्यतः उनसे बचाने के लिए अपर्याप्त होते हैं। अगर हम कैरेक्टरिस्टिक्स देखें सोशल सिक्योरिटीज़ की तो सबसे पहले आता है ये एक सामूहिक प्रयास है। ये किसी संस्था या संगठन या सरकार के माध्यम से किया जाता है। ये जोखिम, आपत्तियाँ एवं दुर्घटना के विरुद्ध सुरक्षा प्रदान करता है। साधनों अथवा अपने साथियों के सहयोग से जोखिम का सामना करने में जब व्यक्ति असमर्थ हो जाता है तब ये दिया जाता है। ये जो सुरक्षा है वो विचारधारा, सामाजिक न्याय तथा मानसिक सॉरी मानवीय प्रतिष्ठा के सिद्धांत पर आधारित है, जिसे हम सोशल जस्टिस और ह्यूमन डिग्निटी कहते हैं। ये कोई सुरक्षा कोई दान नहीं है। यह सुरक्षा भविष्य की चिंताओं से व्यक्ति को मुक्त करती है, उसके साथ साथ उसे न्यूनतम जीवन स्तर उपलब्ध करवाती है। वर्तमान युग में सामाजिक सुरक्षा प्रदान करना सरकार का एक महत्वपूर्ण दायित्व है। सामाजिक सुरक्षा कार्यक्रम का विस्तृत एक विस्तृत कार्यक्रम है। आगे हम देखते हैं स्कोप ऑफ सोशल सिक्योरिटीज़ क्या होता है। स्कोप ऑफ सोशल सिक्योरिटीज जिसे हम बोलते हैं सामाजिक सुरक्षा का क्षेत्र, इसको हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। पहला है सोशल असिस्टेंस जिसे हम हिंदी में बोलते हैं सामाजिक सहायता, और सेकंड आता है सोशल इंश्योरेंस जिसे हम हिंदी में बोलते हैं सामाजिक बीमा। अब जो सामाजिक सहायता ऐसी सहायता है जो सरकार द्वारा अपने साधनों में से अभावग्रस्त व्यक्तियों या व्यक्ति या अल्प साधनों वाले व्यक्तियों को न्यूनतम जीवन स्तर बनाए रखने के लिए उपलब्ध कराई जाती है। सरकार यह सहायता कोई दान स्वरूप नहीं करती है, बल्कि इसे प्राप्त करने वाले का अधिकार होता है। सामाजिक सहायता का जो अधिकारी बनने के लिए किसी भी व्यक्ति को अपने अंशदान को भी करने की कोई आवश्यकता नहीं होती है, बल्कि सरकार ही अपने कोष से सहायता उपलब्ध करवाती है। सरकार इस प्रकार की सहायता देने के लिए सामान्य बजट में व्यवस्था करती है, जिसे करों एवं अन्य आय से प्राप्त किया जा सकता है। नेशनल कमीशन ऑन लेबर कहता है कि सामाजिक सहायता जो है योजना अल्प साधनों वाले व्यक्तियों को न्यूनतम जीवन स्तर के लिए अधिकार पूर्वक लाभ प्रदान करती है तथा करारोपण द्वारा इस योजना की वित्त व्यवस्था की जाती है। उसके साथ साथ सामाजिक सुरक्षा की कुछ विशेषताएँ हैं, वो हम ध्यान से सुनते हैं। सामाजिक सहायता कार्यक्रम सरकार द्वारा संचालित किया जा किया जाने वाला कार्यक्रम है। इस कार्यक्रम के माध्यम से सरकार आर्थिक रूप से कमज़ोर या आर्थिक संकटों से जो घिरा व्यक्ति है उसको राहत प्रदान करती है, उसे उससे मुक्त करती है। इसमें कोई अंशदान करने की ज़रूरत नहीं है।
आवश्यक कोष की व्यवस्था अपने बजट में से करती है सरकार और इसका उद्देश्य जो है न्यूनतम स्तर, जीवन स्तर का जो अधिकार है उसको सुनिश्चित करवाना होता है। अब हम देखते हैं सोशल इंश्योरेंस, जिसे हम बोलते हैं सामाजिक बीमा क्या होता है। सामाजिक बीमा वह व्यवस्था है जिसमें श्रमिक, सेवायोजक एवं सरकार के सहयोग से तीनों मिलकर इसमें कंट्रीब्यूशन करते हैं और बेरोजगारी, बीमारी, दुर्घटना, मृत्यु आदि अनेक जोखिमों की बीमा करवाते हैं ताकि उन जोखिमों से उनको एवं उनके परिवार का जीवन स्तर को बनाया जा बनाया जा सके। और इस प्रकार से इस पर, और ये बता, हम देख सकते हैं कि जो सामाजिक बीमा है एक ऐसी युक्ति है जिसके द्वारा बीमित को बेरोजगारी, बीमारी या किसी भी तरीके की कैजुअलिटी उसके साथ अगर हो जाए तो उसमें वह अपना जीवन स्तर कैसे बनाए रखे उसका मेन उद्देश्य है। और उसको सामान्य एक कोष बनाया जाता है जिससे उसको सुविधाएँ दी जाती है। उसके साथ साथ इसकी कुछ विशेषताएं हैं। पहला हम देखते हैं सामाजिक बीमा अंशदान देकर करवाया जाता है। यह अंशदान सामान्यतः सेवायोजक, कर्मचारी कर्मचारी तथा सरकार तीनों के द्वारा पक, एक ही तीनों तीनों ही पक्षकारों के द्वारा किया जाता है। यह एक, यह बीमा अनिवार्य है करवाना और उसके साथ साथ बीमा कोष का निर्माण किया जाता है, बीमा लाभों का भुगतान किया जाता है। लाभों एवं उसके द्वारा चुकाए गए प्रीमियम के बीच कोई निश्चित अनुपात या संबंध नहीं होता है कभी भी, और यह पूर्ण सुरक्षा प्रदान नहीं नहीं की जाती है, बल्कि उन्हें सहायता आवश्यक उपलब्ध कराई जाती है ताकि वह जो जोखिम है उसमें का सामना करने में सार्थक हो सके। लाभ प्राप्त करने का एक वैधानिक अधिकार होता है उन लोगों का, और सामाजिक बीमा का क्षेत्र अत्यंत व्यापक है। उसके साथ साथ ये जो सामाजिक बीमा है सामाजिक न्याय की प्राप्ति का एक साधन है। यह अन्य व्यापारिक बीमा से भिन्न होता है। जो नॉर्मल बीमा हम देखते हैं इंश्योरेंस, उनसे ये भिन्न है। उसके साथ साथ इसके कुछ लाभ हैं, जैसे ये श्रमिक एवं श्रमिक को अपने स्वास्थ्य, दुर्घटना, बेरोजगारी के न्यूनतम जोखिम को किस संस्था का को हस्तांतरित करने में योगदान देता है। यह एक सामूहिक बीमा है। यह न्यूनतम जीवन स्थान प्रदान स्तर प्रदान करता है और कम प्रीमियम में अपेक्षाकृत अधिक लाभ देता है। सामाजिक सम्मान व व्यक्तिगत अहंकार की सुरक्षा करता है, सामाजिक न्याय को स्थापित करता है और अनिवार्य रूप से दूरदर्शिता उत्पन्न करता है श्रमिक में, और श्रमिकों की कार्यक्षमता व जीवन स्तर को बढ़ाने में योगदान देता है और उत्पादन बढ़ाने में आर्थिक समृद्धि लाने में भी योगदान देता है।
अब हम देखते हैं social assistance and social insurance में क्या डिफरेंस है। आ, आप कोई सी भी बुक में देखें, बहुत ही सिंपल तरीके से और अच्छी तरीके से आपको इसका डिफरेंस दे रखा है। सबसे पहले हम लिखते हैं सामाजिक सहायता जो है वो, और फिर हम लेंगे सामाजिक बीमा। पहले हम ले रहे हैं असिस्टेंट, फिर हम इंश्योरेंस लेंगे। जो असिस्टेंस है उसमें कोई अंशदान करने की ज़रूरत नहीं है श्रमिक को, लेकिन जो बीमा है उसमें तीन ही पार्टियों को आ, इन, अपना कंट्रीब्यूशन देना पड़ता है। सामाजिक सहायता के लिए राशि करारोपण द्वारा प्राप्त की जाती है, अतः जनता पर अत्यधिक भार पड़ता है। लेकिन जो सामाजिक बीमा में सरकार को बहुत कम वित्तीय भार पड़ता है, अतः जनता पर बहुत कम भार पड़ता है। सामाजिक सहायता सामाजिक प्रकार प्रकृति की है और सामाजिक बीमा व्यक्तिगत प्रकृति का होता है। का सामाजिक सहायता मानवीय आधार पर होती है और जो सामाजिक बीमा है वो वैज्ञानिक आधार पर किया जाता है। सामाजिक सहायता योजना में सम्मिलित होने का लाभ प्राप्त करना अनिवार्य नहीं है, लेकिन सामाजिक बीमा में प्रत्येक योग्य को सम्मिलित होना अनिवार्य होता है। सामाजिक सहायता के रूप में दी जाने वाली राशि का जोखिम या दुर्घटना के प्रकृति से प्रत्यक्ष संबंध नहीं होता है, लेकिन इसमें डायरेक्ट रिलेशन होता है जोखिम या दुर्घटना की प्रकृति से। उसके साथ साथ सामाजिक सहायता का क्षेत्र व्यापक है। सामाजिक बीमा का लाभ बीमित तक ही होता है। सामाजिक सहायता योजना वह उपयुक्त, वहाँ उपयुक्त रहती है जहाँ श्रमिक अत्यंत गरीब हो, अशिक्षित हो या असंगठित हो, लेकिन शिक्षित शिक्षित संगठित एवं आर्थिक रूप से सक्षम व्यक्तियों के लिए सामाजिक बीमा उपयुक्त होता है। सामाजिक सहायता प्राप्त करने वाले कोई भी व्यक्ति मानसिक संतुष्टि नहीं मिलती है, लेकिन सामाजिक बीमा वाले को मानसिक संतुष्टि मिलती है। फिर हम देखते हैं सामाजिक सहायता तब उपलब्ध होती है जब सरकार के पास पर्याप्त कोष उपलब्ध हो और सामाजिक बीमा का लाभ निश्चित रूप से मिलता है, क्योंकि इस योजना में पहले से ही अंशदान करवा दिया जाता है। सामाजिक सहायता से में प्राप्त होने वाली राशि सरकारी कोष की स्थिति तथा सरकार के दृष्टिकोण से प्रभावित होती है और सामाजिक बीमा के अंतर्गत उतनी राशि मिलती है जितनी राशि का बीमा करवाने के लिए अंशदान जमा करवाया जाता है। तो मुझे ऐसा लगता है कि आज ये जो हमने Social Security का मीनिंग क्या होता है, उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स और स्कोप और दोनों के बीच में डिफरेंस जो हमने पढ़ा है वो आप सभी को क्लियर होगा। इस टॉपिक से जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, वो मैं आपको बता दूं। पहला है what is what is what do you mean by social security, सामाजिक सुरक्षा से आप क्या समझते हैं। फिर उसके बाद आपको स्कोप भी पूछा जा सकता है डायरेक्टली, तो आपको सोशल असिस्टेंस और सोशल इंश्योरेंस समझाना है, और हो सकता है आपको सोशल असिस्टेंस और सोशल इंश्योरेंस अलग-अलग भी पूछा जा सके और उनके बीच में डिफरेंस भी पूछा जा सकता है। अगर आपको इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी अगर आपको चीज़ नहीं समझ में आई है तो आप मुझसे व्हाट्सअप जो ग्रुप है उसके ऊपर पूछ सकते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम इस सोशल सिक्योरिटीज़ को कंटिन्यू करेंगे। तब तक के लिए thank you so much.